तो नमस्कार दोस्तों लुशेंट रास्तान जीके के इस्पेशल वीडियो में आपका वेलकम है तो यहां डिस्कस की जाएंगे इंपोटेंट कोशन ने और उन कोशन के माध्यम से आपके तीन से चार कोशन और भी त्यार कराए जाएंगे और कुछ इस प्रकार से समझाए ज यह तो शुरू करते हैं आज का वीडियो तो कशन है मारा खेजडी को राज्य व्रक्ष कब गोशित किया था तो खेजडी एक इंपोर्टेंट प्रक्ष है मरुस्तलिय शेत्र का जिसे राजस्तान का राज्य व्रक्ष बनाए गया है इसका वेग्यानिक नाम आप से काफी रक्ष केते हैं और इसकी पूजा कप की जाती है तो दशहरे के दिन इसकी पूजा की जाती है इसके अलावा आपको ध्यान रखना है एक खेजडी की रक्षा के लिए एक अमरता देवी शहीद हुई थी कब शहीद हुई थी 1730 इस्वी में शहीद हुई थी और यह कहां की घटना है यह जोदपूर की घटना है जब जोदपूर के जो राजा थे वो महल बनवाने के लिए लकणियों की आउशकता थी महराजा अबे सिंग को तब इन्होंने गिर्दर दास को आदेश दिया था त ये समद्दित गटना है और दी वसका मनाया जाता है तो प्रतेक साले 12 सितमबर को खेजडिली दीवस के रूप में मनाय जाता है तो प्रशन पर आते हैं तो कभ इसे राज्या व्रक्ष गोषित किया गया था तो सन ने गोशित किया गया था ये भी आपको याद हो ना चीह है तो को भी उन्य सु तीया से में में इसे प्रदेश को जाना जाता है तो ये अरा लिड़े परवर्ड़िये को जाना जाता है मेरू नाम से अगला प्रस्थन है मरुस्तलिय शेत्र में सरवादी घानी जिन बालू का स्थूप से होती है वह है तो यह बर्खान बालू का स्थूप से है जिन से सबसे ज्यादा हनी होती है मरुस्तलिय शेत्र में क्योंकि अनुदेरिये बालू का स्थूप आपके ह स्मांत्र बंते हैं अनुप्रस्ट बालू का हवा की दिशा के समकॉण पर बनते हैं और पर्वले बालू कास्तूरु के से और यह सबसे ज्यादा नुक्सान दायक होते हैं मंदुस्त लिए शेत्र में अगला प्रश्न है राजस्तान राज्य किस वर्ष की गई थे तो सन ने 1994 इस्वे में हरत करगा विकास निगम की स्थापना की गई थी अगला प्रस्न है राजस्तान में सूचना तक्नीकी पार के कहां विक्सित किया गया है तो ये जेपुर शहर में विक्सित किया गया है सूचना तक्नीकी पार के अगला प्रस्ण है तालचापर और परियार रन शेत्र राजस्तान में कहां इस्तित है तो यह आपके शेखावाटी शेत्र में इस्तित है परियार और तालचापर रन शेत्र अगला प्रस्ण है मद्देकालिन भारत में चितोड को किस नाम से जाना जाता था तो इसे खिरजाबाद के नाम से जनल था क्योंकि अलाओदिन खिलजी ने यहां पर आकर्मन किया था और यहां के साशके रतन सिंग को मार करें यहां पर जो किला था चितोडगडगा उस पर कबजा किया और उस किले को अपने पुत्रे खिरजगगा को सौप करें इस किले का नाम है खिरजाबाद कर दिया था अलाओदिन खिलजी ने इस कारण से मद्यकालिन भारत में जितोडगो किरजाबाद के नाम से जाना जाता था अगला प्रस्ण है पहाडों की नगरी राजस्तान के किस इस्तान को कहा जाता है तो ये डुंगरपुरिस्तान को कहा जाता है पहाडों की नगरी के नाम से अगला प्रस्न है बोराट का पठारे निमलिखित में से किन जिलों में फैला हुआ है तो ये आपके उद्धेपुर और रासम जिले में फैला हुआ है बोराट का पठारे इसे आप नोट कर लिजे काफी बार एकजाम में पूछा गया है अगला प्रश्ण है बीसल देव की परीमिका राजमती कहां के शाषक के पुत्रे थे तो ये मालवा के शाषक की पुत्रे थे बीसल देव की परीमिका राजमती और इस प्रेम कहानी पर बीसल देव रासो एक ग्रंथ भी लिखा है जिसकी रसना जयानक ने की है अगला प्रशन है दल्पती विजे द्वारा रचित ग्रंत थे खुमान रासों में मेवार के कि स्याशक के उपलब्दियों का वड़न किया गया है तो महराजा राज सिंग के उपलब्दियों का वड़न किया गया है खुमान रासों ग्रंत में जो के दल्पत विजे द्वारा रचित है अगला प्रस्ण है खुमान रासो ग्रंद की रसना किसने की तो दलपत विजे ने की है अगला प्रस्ण है राजस्तान में बीहड भूमी का सरवादिक विस्तारे किस जिले में है तो ये सवाई मादोपर जिले में है बीहड भूमी का सरवादिक विस्तारे अगला प्रस्ण है प्रत्वी राज विजे ग्रंद की रस्णा किसने की है तो ये जयानक के द्वारा की गई है प्रत्वी राज विजे ग्रंद की रस्णा अगला प्रशन है राजस्तान में बूंडी के महरावर राम सिंग के दर्बारी कवे कौन थे तो ये सूर्यमल मिश्रण थे जो के राम सिंग के दर्बारी कवे थे जिनोंने वंच बासकर गरंद की रसना की है अगला प्रस्न है हाला जहालरी कुंडलिया की रस्ना किसने की है तो ये ईसर दासने की है हाला जहालरी कुंडलिया की रस्ना अगला प्रस्न है कानड दे प्रबंद गरंद में रचियता कौन है तो पद्म नाम है जो के कानड दे प्रबंद गरंद के रचियता है प्रशन है राजस्तान में प्रसिद वेली किसन रुकमनी री रसना किसने की है तो राठोड प्रत्वी राजने की है वेली किसन रुकमनी री रसना अगला प्रशन है बातारी फुलवारी गरंद की रसना किस ने की है तो ये विजेदान देथान की है बातारी फुलवारी गरंद की रसना अगला प्रशन है कवी सूर्यमल मिश्रन के किस रसना में बूंदी के महराजा राव सुर्जन सिंग की उपलब्दियों का वर्णन किया गया है तो ये वंश बासकर रसना में किया गया है सुर्जन सिंग की उपलब्दियों का वर्णन सूर्यमल मिश्रन ने जो की बूंदी मे राम सिंग के दरबारी कवी थे अगला प्रशन है राजस्तान में मेवाड और बार्डमेर के पुर्शों का सामुई के वरतागार नरते को कहा जाता है तो इसे गेर नरते कहा जाता है जो कि होली के अवसर पर मेवाड और बार्डमेर शेतर में किया जाता है अगला प्रशन है अगनी नर्ते का उद्गा में राजस्तान के किस जिले में हुआ है तो ये बेकानिर जिले में हुआ है अगनी नर्ते का उद्गा में और ये जसनाती संप्रदाय से सम्मन देते लोग इस नर्ते को करते हैं और ये फत्ते फत्ते कहते हुए ये नर्ते करते हैं तो काफी फैमस नर्ते है अगनी नर्ते अगला प्रशन है कौन सा नर्ते राजिस्तान में फत्ते फत्ते कहते हुए किया जाता है तो अगनी नर्ते है जो कि फत्ते फत्ते कहते हुए किया जाता है अगला प्रश्ण है सेवन घांसे किस जिले में विस्तिरत है रूप से उखती है तो ये जेसलमेर जिले में उखती है सेवन घांसे जो की काफी पोच्टिक घांस होती है जानवरों के लिए और ये famous घांस है जेसलमेर शेत्र की अगला प्रशन है राजस्तान के लोग संते पीपा के बच्पन का नाम में क्या था तो ये प्रताप सिंग था जो कि संते पीपा के बच्पन का नाम था अगला प्रशन है राजस्तान में प्रत्विराज रासों की रसना किसने की है तो चंदर बरदाई ने की है जो कि प्रत्विराज चुहांत रत्ये का एक दोस्त था और इसके अलावा एक कवी भी था और इस प्रत्विराज रासों गरंद के अनुसारे जो राजबुतों की उत से हुई है जिसे चोहान चालुक के प्रमार और प्रतिहारे इन चार राजपूत वन्षियों का उदे हुआ है अगला प्रशन है राजस्तान में बीसल देव रासों की रसना किसने की है तो नर्पति नालने की है बीसल देव रासों की रसना अगला प्रश्ण है राजस्तान में हमीर रासो वे हमीर कावे की रसना किस ने की है तो ये सारंग देव ने की है हमीर रासो और हमीर कावे गरंत की रसना अगला प्रश्ण है बीसल देव की वीरता पराकरम ने एवम राजमती के साथ प्रेम का वर्णन ने किस कवी ने अपनी करते बीसल देव रासो में किया है तो ये नर्पती नाला ने किया है इस गरंत में इन्होंने बीसल देव की वीरता पराकरम और उनकी पत्नी राजमती के साथ प्रेम का वर्णन किया गया है अगला प्रशन है राजस्तान का प्रवेश द्वारे किसे कहते हैं तो यह बहरतपुर को कहते हैं राजस्तान का प्रवेश द्वारे अगला प्रशन है दौलत खां किस गहराने के गायक थे तो यह अत्रोली गहराने के गायक थे दौलत खा अग्ला प्रस्थान है आपका राजस्तान में सास बहु का मंदिर जिसे आपे सहस्तर बहु मंदिर कहते हैं कहां इस्तित है तो यह नागदा में इस्तित है और नागदा कहां इस्तित है तो नागदा आपका उधेपुर जिले में इस्तित है अग्ला प्रस्थान है राजस्ता वे फ्रेखा के नाम से जाना जाता है जो सिमा राजस्तान और पाकिस्तान की लगती है इसके अवा अन्ने राज्जियों के साथ में 480.000 किलोमेटर की सीमा राजस्तान की लगती है जिसमें पांच राज्जी आपके शामिल है पंजाब हरियाना उत्तर प्रदेश मद्देश और गुजरात इन पांचों के साथ में 4850 सीमा लगती है और कुल सीमा की बात की जाए तो कितनी हो जाएगी तो दोनों को जोड़ देंगे जीरो साथ और पांच बारा का दो हांसे लगी है कि उसके बाद में आट और एक नो चार और एक पांच है तो 5920 किलोमेटर सीमा है राजस्तान की कुल इस तलिए सीमा अगला प्रशन है राजस्तान में संभाविते वास्पन वास्पॉर सर्जन के वार्षिक दर सबसे अधि द्धिन का जोबड़ा के नाम से प्रसिद्ध किस शहर में है तो ये अजमेर शहर में स्थित है Rei दिन का जो बड़ा और यह अजमेर शहर में इस्तित है